काल जब अपने घर से किसी को लेने निकल जाए तो फिर वो रिख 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 रखों लोटता नहीं कभी नाम करन समारों में में सब के सामने इसे मृट देतों गाँगा सुम अमर हो जाओंगा अमर अमर जी जी आप बिल्कुल भी चिन्तित मत होईए हम बड़े हर्श और उल्लास के साथ हमारे राजकुमार का नामकरन समारोह मनाएंगे बड़े बड़े राजा महराजा हमारे इस समारोह के अतीति होएंगे हमें तो बहुत सारी तयारी करनी है अभी नहीं कोई समारोह नहीं मनाएजाए एसा करना मेरे पुत्र के लिए स्वैम आगे बड़ शंकट को निमंतन देना समारोह में सेकड़ो अधिति आएंगे तो यह बालक को देखेंगे उसके पास जाएंगे पर यह मैं नहीं चाहिए पर जीजी द्वारका के राजकुमार का नामकरन संसकार होना तो आवश्यक है ऐसे अवसर पर ही तो आसपास के राजा महाराजों को बुला कर संबंद बढ़ाए जाते हैं और यह तो शगुन का काम है समारोह तो उना ही चाहिए जीजी हाँ हाँ राजकुमारी जी महारारी सत्य भावा बिल्कुल ठीक कह रही है आप तो व्यर्थ में चिंतित हो रही है वारका देश जी के रहते हुए अब राजकुमार जी के सुरक्षा के लिए क्यों चिंतित हो रही है नहीं धायमा कोई भी व्यक्ति या मित्रता मेरे पुत्र के जीवन से अधिक मोल नहीं रखती है मैं समारोह में आने वाले अधिथियों से डरती हूँ कौन जाने संकर कौन सा रूप धरकर आजाए धायमा रुक्मनी सही कह रही हूँ वो एक मा है और मा की आशंका कभी अनुचित नहीं होते है नहीं द्वार कादीश जी नहीं नहीं मैं राजकुमारे जी को समझा दूँगी मैंने कहा ना उनकी चिंता और उनका भै एकदम व्यर्त है हम सब के प्यारे नन्ने राजकुमार का नाम करण संस्कार वो तो विधियों और विधान से होने ही चाहिए ना नहीं धायमा यदि राजकुमारी कह रही तो उनकी बात का सम्मान करना होगा स्वामी आप जानते हैं ना बालक की छटी भी है आँ सत्य भाम और नाम करन भी होना है कि तो उसमें अतितियों को नहीं बुलाया जाएगा नाम करन समारों घरवालों की उपस्तिती में ही होगा ठीक है स्वामी किसी को भी न्योता नहीं दिया जाए द्वारी का अधिश के सेंक्रों करतितियों की उपस्तिती थी मैं इन्हें विवश होता देखना चाहता था विवश पर तो लगता है मेरी ये युचा तो पूरी नहीं हो पाईगे करंतर हाँ इसकी सवालता का आलत तो निश्चित्रे निश्चित्रे करें द्वारे का दिश्वरे नारायन नारायन हे ब्रम्देव उत्र मों में भगवान श्री कृष्व विधी के विधान के साथ साथ तीनों लोकों से टगराने के लिए तैयर हो गए हैं हे ब्रम्पिता ऐसे में प्रश्ण ये उठता है कि क्या वे अपना निर्ने बदल देंगे या आपको अपना वर्दान वापस लेने के लिए विवश्च करते हैं दिये हुए वर्दान कभी वापस नहीं लिए जा सकते नाराद हे ब्रह्मदेव ये तो बड़ी ही विकट स्तिती उत्वन हो गई है समराशुर का काल है वो बालक और यदि श्री क्रिश्च अपने बालक को समराशुर से दूर रखेंगी तो समराशुर की मृत्यू कैसे होगी विधी का विधान किसी के लिए भी बदला नहीं जा सकता है नाराद इसके लिए यदि मुझे श्रीहरी विश्णू और महेश तीनों को यदि श्रीक्रिश्च को समझाने जाना पड़े तो हम जाएंगे राएन नाराएन प्रभु श्रीक्रिश्च के पुत्र मोहन आज इस त्रीमूर्ति को धरा पर उतरने के लिए विश्च कर दिया है देखो, देखो कैसी चान ने फैली और चंद्रदेव के आस पास कितने सारे तारे भी है जब तुम बड़े हो जाओगे, तो हम दोनों मिलक कर साथ में ये सारे तारे गिनेंगे अच्छा, पहले कभी तारे गिनेंगे आपने? नहीं तो, किन्तु क्या हुआ? आज ने का ब्यतन तो करी सकते हैं ना? अच्छा, तो फिर गिन्गे? रुक्मने, एक काम करते हैं, हम दोनों साथ में तारे गिनते हैं एक, दो, तीन, चार प्रभू, वो तीन तारे, उन्हें तो आप गिन्ना भूली गए मुझे सबसे दाज चमक रहे हैं, उन्हें तो गिन्ये रुक्मने, वैसे जितना सरल मुझे लग रहा था, उतना सरल है नहीं किन्तु किन्ने में आनन बहुत आ रहा है अब ये आनन आप बाद में उठाईएगा आपके पुत्र को नीद आ रही है, मैं चलते हैं झाल रहा है झाल तो झाल हमारा नन्ना राजकुमार, केशाने, लाजकुमार इजी, लन्ने राजकुमार को मुझे बीजी. के लाजकुमार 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 के प्लिड़तो प्लिड़तो